हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि आज अपन समझने वाले हैं आयरन फ्लाई स्ट्रेटेजी के बारे में। अब बहुत से लोगों ने आयरन फ्लाई में सिर्फ इतना जानते हैं कि आपको एक कॉल बेचना है, एक पुट बेचना है और दोनों के लिए एक एक हेज खरीद लेना है। देखिए, पहली चीज आयरन फ्लाई ऐसे वर्क नहीं करती है। दूसरी चीज एक और जो लोगों के मन में गलतफहमी है वो ये सोचते हैं कि आयरन फ्लाई वीकली बनाई जाती है, मतलब कि इस वाले हफ्ते की एक्सपायरी है तो मैं अगले हफ्ते की जो है आयरन फ्लाई बना दूंगा। ये भी एक गलत टेक्निक है। अगर आप देखेंगे ट्रेडिशनली जब निफ्टी में थर्टी डेज की एक्सपायरी होती थी तो पैंतालीस दिन पहले से आयरन फ्लाई बनाई जाती थी और वही आयरन फ्लाई जो होती है असली में प्रॉफिट देने वाली होती है, क्योंकि उसको मैनेज करने का आप लोगों को टाइम मिलता है। अब आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही शानदार स्ट्रेटेजी शेयर करने के लिए आया हूँ, तो आप लोग बिल्कुल रेडी हो जाइएगा और एकदम तैयारी से बैठ जाइएगा, कॉपी पेन लेकर के ऑप्स्ट्रा खोल करके बिल्कुल, मतलब ये वाली वीडियो को आप देखें तो साथ साथ ऑप्स्ट्रा ओपन करके रखें, तो फायदा क्या होगा कि आपने ये वाली वीडियो देखी, फिर आपने सेम जो मैं स्ट्राइक प्राइस बना रहा हूँ आप भी जाके अपने हिसाब से जब भी आप ये वाली वीडियो देखें उस वाले वक्त पर जाकर के ऑप्स्ट्रा पर देखें कि क्या ऑप्शन के प्रीमियम चल रहे हैं और पैंतालीस दिन आगे का, तीस दिन आगे का आयरन फ्लाई कैसे बन रहा है, उसको बनाएं। अब उसे कैसे मैनेज करना है ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि ध्यान से सिस्टमेटिक तरीके से आपको लर्निंग करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। आयरन फ्लाई स्ट्रेटेजी का मतलब अपन पहले सिंपल सीधी चीज समझ लेते हैं कि ये कुछ ऐसी दिखाई देती है कि आप लोगों ने इसके पहले भी इसको बनते देखा ही होगा, कोई नई चीज तो है नहीं। अब ये अपना सिंपल सीधा सा आयरन फ्लाई हो जाता है। इसमें जोन के अंदर में आप लोगों को प्रॉफिट आता है और जोन के बाहर निकलने पर अपने को लॉस आता है। ब्लू लाइन इसकी कुछ इस हिसाब से वर्क कर रही होती है। ब्लू लाइन क्या दर्शाती है, मैं ऑलरेडी आप लोगों को अपने पे ऑफ ग्राफ वाले वीडियोस में बता चुका हूं कि ब्लू लाइन हमें यह बताती है कि टी प्लस जीरो पर अगर मैं अभी हाल इसी क्षण ये ट्रेड बनाता हूं तो मार्केट के ऊपर या नीचे जाने या आने से मुझे कितना प्लस आएगा। इसे हम टी प्लस जीरो लाइन बोलते हैं। अब आप देखिए, अगर मैं इस हिसाब से आयरन फ्लाई बनाता हूं इसका मतलब क्या कंडीशन बनी होगी, यहाँ पे एक ही स्ट्राइक प्राइस की एक सी शॉर्ट हुई होगी, एक पी शॉर्ट हुई होगी। अब पी शॉर्ट हुई होगी और प्राइस अगर अपने आप को होल्ड कर रही है तो एक क्या हुआ होगा, एक पी अपन ने बाय भी करी होगी, और क्योंकि सी शॉर्ट हुई है तो एक सी हमने बाय भी करी होगी, तभी जाकर के क्या कंडीशन बनी है कि रिस्क भी लिमिट है और यहाँ पे भी रिस्क लिमिट है और प्रॉफिट हमारा लिमिटेड है। तो ये एक limited risk limited reward strategy है। यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हाई होता है, मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूँ। रिस्क टू रिवॉर्ड जो अपना रेशियो होता है ये इसमें वन इस टू थ्री से वन इस टू फाइव से ही बढ़ा आता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपने स्ट्राइक प्राइस कैसे सिलेक्ट करी है बाइंग के लिए। पर जब मैं यहाँ पे बात करता हूँ प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट की, तो ये हमारी घटती हुई नजर आती है, यानी कि यहाँ पे हम ज्यादा प्रॉफिट कमा लें इसके चांसेस कम होते हैं कि हमारा ट्रेड इस बीच वाले जोन में बैठ जाएगा, ये थोड़ा डिफिकल्ट होता है। उसी के लिए ही हमें मैनेजमेंट करना पड़ता है और उसी के लिए आज अपन सीखने के लिए आए कि आयरन फ्लाई स्ट्रेटेजी को कैसे ट्रेड करना है, कैसे मैनेज करना है। तो सबसे पहली चीज, एक चीज बिल्कुल ध्यान रखें कि यहाँ पे हमें खेलना है दूर से, पास से बिल्कुल भी नहीं जाना है। जितने भी लोगों ने सोचते हैं कि वीकली में आयरन फ्लाई में पैसा आ जाएगा, गलत। अगर वीकली ट्रेड करना है तो आप डायरेक्शनल trading को प्रेफरेंस दो, आप जो है सिस्टमेटिक trading को, अपने मेथड्स को, स्ट्रेटेजीज को फोकस करो। पर जब आप पोजिशनल trading पर जाते हो तो वीकली पे आयरन फ्लाई बनाने का पॉइंट नहीं बनता है। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, मंथली पे जाकर के आयरन फ्लाई बनानी पड़ेगी, वो भी पैंतालीस दिन पहले।
मंथली पे जाके आयरन फ्लाई बनानी है और वो भी 45 दिन पहले, 30 दिन पहले, 60 दिन पहले, ऐसी कंडीशन में जाके जब हम आयरन फ्लाई बनाएंगे तो हम प्रॉफिटेबल निकलेंगे। अब पहले 60 दिन पहले, 45 दिन पहले जो आयरन फ्लाई बनेगी वो दिखेगी कैसे, पहले एक बार अपन ये चल के समझते हैं। तो अब जो है 60 दिन पहले या 30 दिन पहले अगर मुझे आयरन फ्लाई बनानी है तो सबसे पहले मुझे देखना पड़ेगा कि अभी ऑप्शन चेन चल कहाँ पे रही है। तो देखिए अभी हाल हम जिस वक्त पर हैं इस वाले टाइम पर जब हम ट्रेड बना रहे हैं तो अभी हाल की कंडीशन क्या है कि हम जून की एक्सपायरी में ट्रेड करेंगे। अभी जून की एक्सपायरी आने में 5 दिन बचे, तो अगर आप यहाँ से अंदाजा लगाएंगे तो ये जो 27 जून की एक्सपायरी है कितने दूर की आती है, ये 20 दिन आगे की आती है। 4 जुलाई 11 जुलाई में अपने को वॉल्यूम नहीं मिलेगा क्योंकि ये वीकली ऑप्शन है और वीकली ऑप्शंस में हमें बड़ी पोजीशंस बनाना नहीं चाहिए। तो हम हमारे लिए हमारे लिए यहाँ पे दो सिचुएशन बचती है, या तो हम 27 जून की एक्सपायरी ट्रेड करने जाएं या फिर हम 8-10 दिन का वेट करें और जाके देखें 25 जुलाई पे मार्केट किसके आसपास सेटल है। मुझे राउंड फिगर पे जाके आयरन फ्लाई बनानी है। एग्जाम्पल के तौर पे भी अपन कैलकुलेशन को आसान बनाने के लिए क्या करते हैं, अभी हाल के लिए हम 27 जून पर क्या करते हैं, आयरन फ्लाई बनाते हैं कि अभी हाल इसमें कितने दिन बचे हैं। अभी हाल इसके अंदर में कम से कम 20 से 22 दिन बचे हैं। तो अब ये जो 20 से 22 दिन बचेंगे, 22 दिन के अंदर में एक आयरन फ्लाई अगर मुझे बनानी है तो मैं कैसे बनाऊंगा, ये अपन समझते हैं। अगर आपको आयरन फ्लाई बनानी है 45 दिन आगे की, 30 दिन आगे की, तो कब बनाना चाहिए ये भी मैं आपको एक बार बता देता हूं। जैसे मैं आपको ये बताता हूं कि आप लोगों को आयरन फ्लाई बनानी है। अब आयरन फ्लाई बनाने के लिए कंडीशन क्या आ जाती है, मैंने आपको क्या सेट करी, 45 डेज तो मिनिमम होना चाहिए। अब कैसे आएंगे 45 डेज, अगर आप जून में हो और आने वाला समय क्या है जुलाई, तो जुलाई की एक्सपायरी जो है उसको आपको कब ट्रेड करना पड़ेगा, जून में 20 तारीख के आसपास, 15 तारीख के आसपास। जब हम इस हिसाब से एक्सपायरी को सेट करके ट्रेड करते हैं तो कंडीशन क्या बनती है, हम ऐसे में 45 दिन आगे का आयरन फ्लाई बना लेते हैं। अभी हाल फिलहाल की कंडीशन के लिए अपन क्या बोल रहे हैं कि हमें अगर अभी हाल जून में भी हमें 20 दिन से ज्यादा मिल रहे हैं, मतलब कि 22 23 डेज मिल रहे हैं, तो 23 डेज के लिए जून पर आयरन फ्लाई कैसे बनेगी इसके बारे में अपन अभी हाल एक बार चर्चा करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसे मैनेज कैसे करना ये सबसे जरूरी है, तो वो भी अपन अभी हाल समझेंगे। अब देखिए यहाँ पे कंडीशन क्या बन रही है, मैं सबसे पहले सिलेक्ट कर लूंगा कि मुझे 27 जून में ट्रेड बनाना है। 27 जून में ट्रेड बनाने के लिए यहाँ पर मैं आऊंगा और देखूंगा कि निफ्टी अभी क्या चल रही है। ये दिखा रहा है 23,350 के आसपास निफ्टी चल रही है। निफ्टी ने भी एक अच्छा डिप बनाया था, जैसे इलेक्शंस के रिजल्ट आना शुरू हुए निफ्टी ने एक डिप मारा और डिप मार के वापस से निफ्टी ने अच्छी कवरिंग दिखाई, तो उस कवरिंग के कारण मार्केट 23,350 पर आ गया है। अब ऐसे केस में अगर मुझे आयरन फ्लाई बना करके उसे होल्ड करना है तो क्या करूं, तो आपको सबसे पहले राउंड फिगर जाना चाहिए। अब देखिए राउंड फिगर कहाँ पे, 23,000 पे और 23,500 पे। अगर आपको लगता है कि मार्केट ऊपर में स्टेबिलिटी लेगा तो 23,500 is a good figure, यानी कि ये अच्छी स्ट्राइक प्राइस है। अगर आपको लगता है कि नहीं मार्केट नीचे में स्टेबिलिटी लेगा तो 23,000 एक अच्छा फिगर होगा। तो आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा। अभी हाल के लिए अपन क्या चलते हैं, मैं आप लोगों को टेक्निक बता रहा हूं कि कैसे करेगी वर्किंग। तो अपन क्या आ जाते हैं यहाँ पे 23,500 पे आ जाते हैं। फटाफट से इसकी एक पुट ऑप्शन में शॉर्ट करूंगा, एक कॉल ऑप्शन भी मैं शॉर्ट करूंगा। अब कंडीशन क्या बनेगी, जैसे मैं वाली कॉल पुट शॉर्ट करूंगा मेरे पास एक स्ट्रेडल आ जाएगा। अब इस स्ट्रेडल के लिए मुझे एक हेज लेना है। हेज कितने पॉइंट दूर का होना चाहिए, देखिए समझदारी हमें ये बोलती है कि हेज पास के होने चाहिए, पर जब हम एक्सपायरी से दूर हैं तो हम यहाँ पर 1000 पॉइंट दूर के हेज लेंगे। तो यहाँ पर मैं आऊंगा और बाय करूंगा 22,500, ये वाली हेज मैंने बाय कर ली है। और वैसे ही नीचे जाकर के मैं क्या बाय करूंगा, 24,500। क्यों बाय करूंगा? क्योंकि मुझे पता है कि 1000 पॉइंट दूर यही आएगा। तो यहाँ पर मैंने 24,500 बाय कर दिया। अब आप देखिए ओवरऑल हमारा आयरन फ्लाई कैसे दिखाई देता है। तो हमारा आयरन फ्लाई कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है जिसमें क्या कंडीशन बता रहा है कि आपका जो प्रॉफिट है वो 15,000 का है, आपका रिस्क 10,000 का है और ज़्यादा मार्जिन नहीं लगेगा क्योंकि हमें पता है कि अब लॉट साइज घट चुका है हमारा, तो हम आराम से 55 से 60,000 रुपए में इस वाले ट्रेड को बहुत इजीली बना देंगे। कंडीशन क्या है, पहले हम कॉल बाय करेंगे, फिर कॉल सेल करेंगे, फिर हम पुट बाय करेंगे और हाथों हाथ पुट सेल कर देंगे। तो ऐसे केस में अपना आयरन फ्लाई एक छोटी कैपिटल में बन जाएगा। जब इतना हो जाएगा उसके बाद हमें क्या करना है, ये था बेसिक आयरन फ्लाई बनाना, ये कोई भी बना सकता है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आ जाता है कि यहाँ से आयरन फ्लाई को मुझे मैनेज कैसे करना है, उसके लिए जो है मैं वीकली का इस्तेमाल करूंगा। मतलब कि अगर मैं यहाँ पर इसी के ऊपर ही ट्रेड बना दूंगा ना तो ट्रेड थोड़ा गड़बड़ दिखेगा, आपको पे ऑफ ग्राफ समझ में नहीं आएगा। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि ये जो है आपका आयरन फ्लाई फिक्स हो चुका है, इस हिसाब से आयरन फ्लाई की वर्किंग होती है। अब यहाँ से अगर मुझे मार्केट वीक लग रहा है, जैसे मैंने क्या बनाया, मैंने बुलिश आयरन फ्लाई बनाया एग्जाम्पल के तौर पे, यहाँ से तेजी हो रही थी, अभी मार्केट में तेजी बाकी है, तो मैंने क्या करा, बुलिश आयरन फ्लाई बनाया, पर मैंने यहाँ पे लेवल सेट कर दिया। अगर आपने मेरी लेवल trading वाली वीडियो देखी तो आप समझ जाओगे कि लेवल्स का कैसे इस्तेमाल किया जाता है। जब तक निफ्टी 23,000 के ऊपर है मैं नीचे से पुट शॉर्ट रखूंगा। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे अभी हम देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं कि निफ्टी अभी एक ऐसा ऊपर की तरफ चल रही थी, एक डिप मारा और वापस से घूम करके ऊपर की तरफ होल्ड कर रही है। अभी अपने वो लाइफ टाइम हाई के आसपास बैठी हुई है। अब ऐसे केस में यहाँ पे अपने पास एक स्पेसिफिक लेवल आता है किसका, 23,000 का। तो आप लेवल trading वाली मेथड से ये कर सकते हो कि जब तक मार्केट 23,000 के ऊपर है, फिर से जब तक मार्केट 23,000 के ऊपर है, 13 जून वाली एक्सपायरी में मैं नीचे से पी शॉर्ट करके बैठूंगा, यानी कि एक पी सेल करूंगा और एक पी बाय करूंगा। इस हिसाब से मैं स्प्रेड में trading करूंगा। अब इसका फायदा क्या आएगा, इसका फायदा मुझे ये मिलेगा कि अगर प्राइस ऐसे ऊपर की तरफ होल्ड हो रही है, कहने का मतलब क्या है कि अगर ये आयरन फ्लाई ऊपर ही होल्ड है तो नीचे से जो मैं पुट ऑप्शन की स्प्रेड बनाऊंगा वो मुझे प्रॉफिट देगी। अब आप लोगों ने आयरन फ्लाई को अच्छे से देख लीजिए, वीडियो पॉज करके देख लीजिए कि आयरन फ्लाई कैसा क्या दिख रहा है, क्या कंडीशन आ रही है। मैक्सिमम लॉस कितना है हमारा 10,000 का। अब मैं रीसेट कर रहा हूं इसको, और रीसेट करने के बाद अब मैं आपसे बोल रहा हूं कि क्या करना है, 13 जून पे जाना है और 13 जून पे जाने के बाद मुझे यहाँ से पुट की स्प्रेड बनानी है। अब पुट की स्प्रेड कैसे बनाऊंगा, मार्केट कहां पर है, 23,000 के जब तक ऊपर है तब तक मेरी पुट शॉर्ट होनी चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, 22,900 की एक पी शॉर्ट कर दूंगा, क्योंकि मैं लेवल ट्रेड कर रहा हूं, और नीचे में जाकर के एक अच्छे से 22,000 की पी बाय कर लूंगा। क्यों कर लूंगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे हेजिंग बेनिफिट मिल जाएगा। अब ये जो है मैंने यहाँ पे क्या करा है, ऊपर से बुलिश ट्रेड बना दिया है। इसने मुझे कितने का प्रीमियम दिया, 1500 रुपए का प्रीमियम दिया। अब जब तक प्राइस 23,000 के ऊपर होल्ड कर रही है मैं ये 1500 रुपए कलेक्ट करूंगा। अगर प्राइस 23,000 के नीचे आएगी मैं इस वाले ट्रेड को कट करूंगा और सीधे जाके ऊपर में कॉल ऑप्शन के साइड से 3 लॉट 4 लॉट में ऊपर में शॉर्ट कर सकता हूं। क्यों? क्योंकि अब तो मुझे और भी बड़ा मार्जिन मिल रहा है। कौन से एक्सपायरी में शॉर्ट करूंगा, जब तक मार्केट नीचे आएगा, 13 जून खत्म होने को आ जाएगी, 13 जून के पास मार्केट आ चुका होगा। तो ऐसे केस में अब किसकी हेल्प लूंगा, 20 जून की एक्सपायरी की हेल्प लूंगा। और 20 जून में जाकर के जब मार्केट पूरा नीचे आ जाएगा, यानी कि 23,000 के नीचे आ जाएगा, तो मैं जाकर के क्या करूंगा, कॉल ऑप्शन की हेल्प लूंगा। कौन से कॉल ऑप्शन शॉर्ट करूंगा, 23,500 के आसपास के, 23,300 के आसपास के कॉल ऑप्शन शॉर्ट करूंगा। तो इस हिसाब से अलग अलग एक्सपायरीज में जाके मुझे अलग अलग ऑप्शंस को मैनेज करके ट्रेड करना है। जब मैं ऐसा करूंगा तो मैं देखूंगा कि जब मैं 45 दिन आगे के आयरन फ्लाई शॉर्ट करूंगा, जब मैं 45 दिन आगे के आयरन फ्लाई शॉर्ट कर रहा हूं तो मेरे को कम से कम पांच एक्सपायरी मिली होगी जिसमें मैं किसी में पंद्रह सौ रुपये, किसी में अठारह सौ रुपये कलेक्ट कर पाऊंगा। और ऐसा तो बिल्कुल भी जरूरी नहीं है ना कि मार्केट हम जहां से आयरन फ्लाई हमारी ऐसी बनी हुई है और हम यहाँ की पुट ऑप्शन शॉर्ट कर रहे हैं पीछे वाली एक्सपायरी की, यानी कि अर्ली एक्सपायरी की। एक अपन ने आयरन फ्लाई बनाया बहुत दूर की एक्सपायरी का और जो पास के वीकली ऑप्शन है वहां पे हमने पुट ऑप्शन शॉर्ट करी। अब ऐसा तो होगा नहीं कि हमने पुट ऑप्शन शॉर्ट करी तो मार्केट नीचे आ गया, हमने कॉल ऑप्शन शॉर्ट करी तो मार्केट ऊपर आ गया, ऐसी बार बार तो कंडीशन बनेगी नहीं। हमारा आयरन फ्लाई वैसे भी बहुत बड़ी रेंज का है, तो उस बड़ी रेंज के अंदर में बेसिकली मार्केट घूमता रहेगा। इन that case अगर मार्केट लेवल के नीचे निकलता है, मैंने एक स्पेसिफिक लेवल मार्क कर दिया कि नीचे के लिए 23,000 और ऊपर के लिए 23,600, तो जब तक मार्केट 600 के ऊपर है मैं सी कट नहीं करूंगा। जब तक मार्केट 600 के ऊपर नहीं आ जाता मैं कॉल ऑप्शन कट नहीं करूंगा। जब तक मार्केट 23,000 के नीचे नहीं आ जाता मैं पुट ऑप्शन कट नहीं करूंगा। पर कौन से वाले? वीकली वाले, जिनको मैं शॉर्ट कर रहा हूं काय के लिए, ट्रेड को मैनेज करने के लिए। तो इसे कंटिन्यूअसली मैं वीकली शॉर्ट करूंगा, पोजिशनली शॉर्ट बैठूंगा। मैं चाहूं तो इंट्राडे आकर के ट्रेड कर सकता हूं कि मुझे मार्केट ऊपर की तरफ लग रही है तो मैं क्या कर रहा हूं, वीकली पे पुट ऑप्शन शॉर्ट कर रहा हूं। किसके दम पे? इस आयरन फ्लाई के दम पे कि मुझे पता है कि मेरा एक आयरन फ्लाई ऑलरेडी खड़ा है मंथली पर, जो कि अच्छे खासे ट्रेड्स को मैनेज करेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट जब नीचे जाएगा तो उसमें कॉल ऑप्शन का डीके होगा, फिर जब मार्केट घूम के भविष्य में ऊपर जाएगा तो उसमें पुट ऑप्शन का डीके होगा। और ऐसे में अगर मैं डायरेक्शन को सटीक पकड़ रहा हूं तो मैं वीकली पे आके इसके बिहाफ पे कॉल और पुट ऑप्शन इजीली शॉर्ट कर सकता हूं। ऐसे में मैं क्या कर रहा हूं, जो मैंने आयरन फ्लाई बनाया था ना, तो आपने उसमें कंडीशन देखी होगी कि मेरा रिस्क था दस हजार का और मेरा रिवॉर्ड था पंद्रह हजार का। तो ये जो दस हजार का रिस्क है ना, मैं इसे कवर कर रहा हूँ और समय के साथ में मैं रिवर्स हार्वे का इस्तेमाल करके इस वाले ट्रेड को रिस्क फ्री कर दूंगा। अब वो कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ये एक वीडियो में समझना थोड़ा मुश्किल है, तो ऐसे में मैं स्पेसिफिकली इसके लिए पार्ट टू बनाऊंगा। आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं भविष्य में रिवर्स हार्वे का इस्तेमाल करके इस आयरन फ्लाई को मुझे कैसे रिस्क फ्री करना है, ये भी चीज अपन समझेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक अपना Demat Account नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना Demat Account ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।